नमस्कार वेब दुन्या के मंदिर मिस्ट्री चेनल में आपका स्वागत है चलिए इस बार हम आपको ले चलते हैं असब में गुवाहाटी के पास इस्थित निलांचल पहाड़ पर कावाख्य देवी के मंदिर यहाँ मंदिर माता सतिक के 52 शक्ति पिठों में से एक है आओ जानते हैं कि क्या रहा से इस मंदिर का तांत्रिकों का गड़ मा कामाख्य का यह मंदिर तांत्रिकों का प्रमुख सिद्धपीट माना जाता है यहाँ पर दुनिया भर के तांत्रिक वेशेश दिनों में एकत्रित होते हैं माता कामाख्या तांत्रिकों की देवी होने के साथ ही कुछ संप्रदायों की कुल देवी भी हैं। यह महान शक्ति साधना का कैंद्र है। 52 शक्ति पिठों में से एक कामाख्या देवी मंदिर देश के 52 शक्ति पिठों में से सबसे प्रसिद्ध शक्ति पिठे। पुरानिक कथाओं के एनुसार यहां पर देवी सती की योनि गिरी थी यहीं भगवती की महा मुद्रा अर्थात योनि कुंट इस्तित है यह देवी माता सती का ही एक रूप है कामना होती है पूर्ण कहते हैं कि यहां हर किसी की कामना सिद्ध होती है इसी कारण इस मंदिर को कामाख्या देवी का मंदिर कहा जाता है कामाख्या देवी की सवारी सर्प है कामाख्या मंदिर से कुछ दूरी पर उमानंद भेरो का मंदिर है यह मंदिर ब्रह्मबुत्र नदी के बीच में टापू परिस्तिते इनके दर्शन करना भी जरूरी होता है पत्थर से निकलती है खून की धारा यह मंदिर तीन हुस्सों में बना है इसका पहला हिस्सा सबसे बड़ा है जहांपर हर सक्ष को जाने नहीं दिया जाता है दूसरे हिस्से में माता के दर्शन होते हैं जहां एक पत्थर से हर समय पानी की धारा निकलती रहती है कहते हैं कि मेहन में एक बार इस पत्थर से खून की धारा भी निकलती है ऐसा क्यों और कैसे होता है यह आज तक किसी को ग्यात नहीं हुआ है माननीता है कि तीन दिन देवी मासिक धर्म से रहती है अनुखा उपहार परंपरा अनुसार तीन दीन मासिक धर्मे के चलते एक सफेद कपड़ा माता के दर्वार में रख दिया जाता है और तीन दीन बाद जब दर्वार खुलते हैं तो कपड़ा लाल रंग में भीगा होता है जिसे उपहार के रूप में भक्तों को दे दिया जाता है यह कपड़ा बहुत पवित्र माना जाता है यहां लगता है अंबुवाची मेला यहां प्रतेक वर्ष अंबुवाची मेला लगता है इस दोरान पास में इस्थित ब्रह्म पुत्र नदी का पानी तीन दीन के लिए लाल हो जाता है इसा कहते हैं कि पानी का ये लाल रंग कामख्या देवी के मासिक धर्म के कारण होता है तीन दिन बाद दर्शन के लिए यहां भक्तों की भीड मंदिर में उमड पड़ती है आपको कैसी लेगी हमारी है जानकरी हमें कमेंट बाक्स में जरूर बताएं और इसी तरह की रहस्मई बातों को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकोन के बटन को दवाना न भोलें ताकि आपको इसी तरह के नोटिफिकेशन मिल सकें धन्यवाद वैब दुनिया की सबी से अपील है कि भीड भार से बचे, मास्क पहने वा सैनिटाइजर का इस्तमाल करें साथ ही सोशल डिस्टंसिंग का पूरा पालन करें